नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। मैं आरती द्विवेदी, स्वागत है आपका study for life YouTube channel में।
दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे द हिंदू के आर्टिकल वर्चुअल येट ओपन से। ये आर्टिकल को आप अपने सेकंड पेपर से जोड़ सकते हैं। इसमें बताया जा रहा है कि वर्चुअल कोर्ट की अवधारणा के बारे में कि वर्चुअल कोर्ट को अगर स्टार्ट किया जाए तो क्या हो। 22 मार्च से लॉकडाउन शुरू हो गया है। इस समय न्यायालय प्रॉपर कार्य नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में कोर्ट ये सोच रहा है और अन्य विशेषज्ञ भी सलाह दे रहे हैं कि अर्जेंट न्याय के लिए वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए कोर्ट अपना काम करे। जैसे अन्य अधिकारी या और अपना जो कंपनीज अपने काम कर रही हैं वर्क एट होम के थ्रू, उस तरह इसमें भी शुरुआत होनी चाहिए। इसके लिए कुछ नियम निर्धारित कर लेने चाहिए और इसको करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के साथ साथ अन्य हाई कोर्ट भी इसको लागू करें। लॉकडाउन के बाद वर्चुअल कोर्ट बंद हो जाने चाहिए, ऐसा भी कुछ लोगों का मशवरा है। ओपन कोर्ट अधिक पारदर्शी होते हैं क्योंकि उसमें आम जनता भी भाग ले सकती है और आम जनता सुनवाई सुनती है, उसमें सामने से दिखाई देता है कि किस तरह से बहस हो रही है। वर्चुअल कोर्ट में आम जनता भाग नहीं ले पा पाएगी, परंतु विशेषज्ञों का ये भी कहना है कि वर्चुअल कोर्ट को भी आम जनता के लिए सुलभ बनाया जा सकता है। कैसे? कि जो टाइमिंग रखी जाए, जो वीडियो कॉन्फ्रेंस की, उसको समय के अनुसार उस बहस को खोल दिया जाए कि सभी लोग अब उसी समय में सुन सकते हैं ऑनलाइन होकर। इससे क्या लाभ होगा कि केस में जो विलंब होता है, बहुत अधिक समय तक केस पेंडिंग रहते हैं, वो जल्दी सुलझ सुलझेंगे और अधिकतर पेंडिंग केस को निपटाया जा सकता है। इससे गवाही की सुरक्षा को भी खतरा कम रहता है। जैसे मूवी वगैरह में आपने देखा होगा, दामिनी मूवी में कहते हैं कि दामिनी को कल कोर्ट तक नहीं पहुंचना चाहिए, उस तरह की समस्या से भी बचा जा सकता है। लिखित दस्तावेज पहले ही सबमिट कर दिया जाए, ऐसा भी कर सकते हैं इसमें कि अगर पारदर्शिता में कुछ प्रॉब्लम समझ में आए या टाइमिंग की समस्या हो वीडियो कॉन्फ्रेंस में, तो ऐसा कर सकते हैं कि बहस का जो लिखित दस्तावेज बने उसे कोर्ट को पहले ही सबमिट कर दें और उसके बाद फिर खाली बहस वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए दिखा दें, मौखिक बहस को वर्चुअल कर दें।
इससे जो पेपर वर्क है उसमें कमी आएगी, जो मेन वर्क है उसमें कमी आएगी, और जो दूरी की समस्या होती है उसमें भी कमी आएगी। दूरी की समस्या किस प्रकार से होती है? जैसे सुप्रीम कोर्ट न्यू दिल्ली में है, वो वहीं से काम करता है, तो जैसे केरल का अगर कोई केस होता है तो केरल के लोगों को सुप्रीम कोर्ट के लिए न्यू दिल्ली तक आना पड़ता है। ये बहुत दूर हो जाता है, इसमें खर्चा भी होता है, अन्य तरह की भी प्रॉब्लम्स आती हैं, तो इससे भी बचा जा सकता है। अच्छा, इसके चैलेंजेस क्या हैं कि वीडियोज और ऑडियोज में गवाही की पारदर्शिता पर प्रश्न चिन्ह लग सकता है कि जो गवाह आना है, जिसका नाम दिया गया है, वास्तव में ऑडियो के थ्रू जो बोल रहा है वो वही गवाह है या कोई भी व्यक्ति बोल दे रहा है। वास्तविकता से परिचय नहीं हो पाएगा। कभी-कभी हाव भाव देखकर उसको आ, बोलने पर डर से आदमी सच बोल देता है सामने में, पर वीडियो में उसे ऐसा डर नहीं रहेगा तो झूठ भी गवाह दे सकता है। और प्राइवेट सुनवाई को लीक भी किया जा सकता है। जैसे कुछ निजी केसेज होते हैं जिन्हें पहले सार्वजनिक नहीं करना है और हो सकता है कि वो पहले ही सार्वजनिक हो जाएं, लीक कर दिए जाएं इंटरनेट के माध्यम से। एक समस्या और भी है कि नेटवर्क भी उतना प्रॉपर रहेगा कि नहीं, और जो ग्रामीण क्षेत्र में लोग हैं जिनके केसेस रहते हैं उनके पास कंप्यूटर्स की भी कमी है, जिनके जहां कंप्यूटर मिल भी जाएंगे तो लोगों को चलाना नहीं आता, तो ये किस तरह पॉसिबल होगा, ये समस्याएं हैं। साइबर सुरक्षा को भी ध्यान में रखा जाए कि ऐसा ना हो कि हमारे कोर्ट के जो निर्णय हैं वो निर्णय आने से पहले ही लीक करके उनका मिसयूज कर लिया जाए। तो सरकार को IT sector को बढ़ावा देना चाहिए, उसमें निवेश करना चाहिए, कुछ रूल्स कड़े बनाने चाहिए सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए, साइबर सुरक्षा को, उसके लिए भी कुछ नियम और उसका प्रॉपर वर्क तैयार करना चाहिए। तथा केस प्रबंधन का जो मैनेजमेंट का जो वो दस्तावेज होता है उसको रिवाइज करना चाहिए कि ये कैसे होगा। तो यही इस आर्टिकल में था। आ, अगला आर्टिकल है द हिंदू का, the script of disruption and a new order. ये भी आपके सेकंड पेपर से जुड़ा हुआ है। इसमें बताया गया है कि कोविड 19 के बाद विश्व में बदलाव किस तरह से बदलाव देखे जा सकेंगे। तो एक तो ये आर्थिक मंदी तो सभी को दिखाई दे रही है कि आर्थिक मंदी आएगी, नौकरियों की समस्याएं होंगी, धन की समस्या होगी, काम की समस्या होगी, बेरोजगारी बढ़ेगी। इनके साथ साथ एक सहकारिता में भी कमी आएगी। जो वर्ल्ड एक दूसरे के साथ सहकारिता से कार्य करते थे, वो भी अब खुद को ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे बजाय दूसरे देश के। जैसे अमेरिका वगैरह में ग्रीन कार्ड का अभी साठ दिन के लिए टाल दिया गया, इस तरह की समस्याएँ देखने को मिलेंगी। W H O and U N जैसी संस्थाओं पर भी प्रश्न चिन्ह लग रहा है कि ये भी पारदर्शिता में काम कर रही हैं कि नहीं कर रही हैं। ये विश्व की सबसे बड़ी संस्थाएँ हैं। 1990 के बाद एलपीजी आया था, निजीकरण, भूमंडलीकरण और उदारीकरण। इसके बाद लोग एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रहे थे, पर अब इसकी भी स्थिति नाजुक दिख रही है। अब स्टेट का रोल अधिक बढ़ेगा, यानी कि स्वयं के लिए लोग अधिक कार्य करेंगे बजाय पूरे विश्व के लिए। महामारी अधिनियम और आपदा प्रबंधन अधिनियम के प्रयोग बार बार बढ़ेंगे, इनको बार बार उपयोग में लाया जाएगा। महामारी अधिनियम क्या है, आपदा प्रबंधन अधिनियम क्या है, इनके हमने पहले वीडियो बनाए थे, तो आप इन महामारी अधिनियम को उन वीडियोस में देखकर समझ सकते हैं पूरी तरह से। चाइना की आलोचना बहुत की जा रही है और इस आलोचना से बचने के लिए वो लोगों की हेल्प करके, अन्य देशों की हेल्प करके, जैसे आ, मास्क वगैरह भेज के, टेस्टिंग किट भेज के, इस तरह से लोग अन्य देशों का ध्यान हटा रहा है। आर्थिक मंदी का लाभ चाइना को अधिक मिलने की संभावना है। इसी आधार पर इंडिया ने एफडीआई पर प्रतिबंध भी लगाया है, क्योंकि चाइना में माना जा रहा है कि चाइना की स्थिति उतनी खराब नहीं है जितनी वर्ल्ड के अन्य देशों की स्थिति खराब हो गई है। यूएसए का बहुत अधिक नुकसान हुआ है। वर्ल्ड में कुछ भी गलत होने पर यूएसए आवाज उठाता था, जैसे कुवैत पे हमला करने के बाद सद्दाम हुसैन के लिए अमेरिका ने फांसी की सजा सुनाई, उस पर दंड दिया। ऐसा अब करना कठिन हो जाएगा क्योंकि जो सुपर पावर अमेरिका था वो भी धराशायी सा होता नजर आ रहा है और चाइना तो ऐसा कोई काम करेगा नहीं। यूरोपियन देशों का तो खुद ही क्लियर स्टैंड नहीं है। ब्रिटेन अभी कुछ समय पहले तक सोच रहा था मुझे इससे हटना चाहिए, नहीं हटना चाहिए, क्या स्थिति है, कुछ नहीं। जर्मनी की थोड़ी बहुत स्थिति ठीक है। पश्चिमी एशिया की भी स्थिति डाउन हो रही है, तेल की कीमतें बहुत गिर रही हैं। हाँ, इससे थोड़ा बहुत फायदा इसराइल को हो सकता है और इंडिया की स्थिति भी डाउन हो रही है। आर्थिक मंदी पहले से ही इंडिया में दस्तक दे चुकी थी और कोरोना ने इसको मूर्त रूप प्रदान कर दिया, जिसका फायदा चाइना उठाएगा और ये भी एक समस्या है। इस तरह के बहुत सारे बदलाव कोविड 19 के प्रभाव खत्म होने के बाद नजर आएंगे, अभी तो आ ही रहे, बाद में नजर आएंगे। कृषि क्षेत्र की चुनौतियां, महामारी और बाढ़ के अंदेशों को देखते हुए सरकार को ज्यादा से ज्यादा अनाज भंडारण पर ध्यान देना चाहिए। इससे किसानों को भी फौरी आर्थिक मदद मिलेगी। गांव में औद्योगिक काल औद्योगिक माल की खपत बढ़ेगी और अर्थव्यवस्था का चक्का चलने लगेगा। लेकिन ज़्यादा सरकारी खरीद तभी संभव है जब सरकारी अनाज भंडारों में पहले से अटा पड़ा अनाज निकालकर जरूरतमंदों के बीच पहुँचा दिया जाए। ये जनसं जनसत्ता का आर्टिकल है जो आप थर्ड पेपर से जोड़ सकते हैं। इसमें जो अभी किसानों को और कृषि में जो चुनौतियाँ सामने आ रही हैं, जैसे खरीदारी की भी एक बड़ी समस्या है मार्केट की, सरकारी लेवी लगती हैं पर उतना माल नहीं खरीद पाती हैं, बहुत तरह की समस्याएँ आती हैं जिससे किसान भी परेशान होता है। अतः सरकार को जो गोडाउन में माल पूरी तरह भरा हुआ है उसको बाहर निकालना चाहिए। पीडीएस के माध्यम से जिसको जरूरत है उसे उपलब्ध कराया जाए प्रॉपर तरीके से, और अगर निर्यात की स्थिति हो तो उसे निर्यात भी किया जाए। उसके बाद नया माल खरीद कर गोडाउन में भरा जाए, इससे किसानों को भी लाभ पहुंचेगा और कृषि को रोटेशन मिलेगा। अगला है संकट के समय मजबूती से डटे किसान। कोरोना की मार से जहाँ सभी तबके परेशान हैं, वहीं भारतीय किसान तमाम मुश्किलों के बावजूद लोगों को जरूरी चीजें मुहैया करा रहे हैं। यही वजह है कि लॉकडाउन में रियायतें देने में उनका विशेष ध्यान रखा गया है, जिन्हें और बढ़ाया जा सकता है। किसान जैसे सब्जियाँ हुई, ये सब तो किसानों का ही देना है, तो किसान अभी भी हरी सब्जियाँ उपलब्ध करा रहे हैं। गांव-गांव तक सब्जियों की कोई परेशानी नहीं हो रही है। हमारे देश में इतनी सस्ती सब्जियाँ तो पहले भी नहीं थी लॉकडाउन के, जितनी अब सस्ती मिल रही हैं। तो किसान इसके लिए धन्यवाद के पात्र हैं और किसान तो सदैव ही आदर के पात्र हैं। इसमें आ, सरकार को थोड़ा सा किसानों के प्रति और ध्यान देना चाहिए, उन्हें रियायत देना चाहिए, सस्ते दरों पर ऋण उपलब्ध कराना चाहिए तथा कृषि विकास की कुछ योजनाएँ और लाना चाहिए। चरखा, लूम और खादी मास्क के लिए के से खड़े किए जाएँगे गाँव। गाँव में गाँव को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में शुरू हुआ काम। फिलहाल पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर 100 गाँव का चुनाव किया गया। अभी पायलट प्रोजेक्ट लगाया जाएगा जिसमें चरखा लगाया जाएगा, लूम और खादी मास्क बनाने की प्रक्रिया शुरू होगी, जिससे गाँव में छोटे-छोटे रोजगार भी लगेंगे, रोजगार भी मिलेगा और हमारे यहाँ मास्क आदि की कमी भी नहीं होगी और ये स्वदेशी होगा। ये अभी प्रोजेक्ट के पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे लाया जा रहा है। अगर ये सफल होता है तो ये बाकी गाँव में भी लगाया जाएगा। ये सरकार की एक अच्छी पहल मानी जा सकती है। राजनीति को आदर्श रूप देने का अवसर। कोरोना संकट के बीच जब हम इतिहास के दौराहे पर खड़े हैं, तब हम यह सुनिश्चित करें कि हमारी राजनीति अवसरवादी, अवसरवाद से संचालित ना हो। जैसा कि अभी तक देखा जाता था, हर चीज का राजनीतिकीकरण किया जाता था, हर चीज में अवसर देखा जाता था, वोट बैंक की राजनीति होती थी। तो इस समय जब इतनी कठिनाई के दौर से हमारा देश गुजर रहा है, तो हमारे राजनेताओं को अवसरवादी की नीति छोड़कर देश के विकास की तरफ ध्यान देना चाहिए। निम्न तबके से लेकर बड़े तबके तक सबके लिए कुछ ना कुछ इस तरह से करना चाहिए कि हमारा देश विकास कर सके और उसका वो समावेशी विकास हो। अगला एक है विश्व कार्यस्थल स्वास्थ्य व सुरक्षा दिवस प्रतिवर्ष 28 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा मनाया जाता है। इस दिवस को प्रतिवर्ष 2003 से मनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य व्यावसायिक सुरक्षा तथा स्वास्थ्य की ओर ध्यान आकर्षित करना है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन एक त्रिपक्षीय संगठन है। इसमें सरकार, रोज़गार प्रदाता तथा कर्मचारी श्रम मानक निश्चित करने के लिए विचार विमर्श करते हैं। 2019 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के 100 वर्ष पूरे हो रहे हैं। इसकी स्थापना 29 अक्टूबर 1919 को की गई थी। यह संयुक्त राष्ट्र की विशेषीकृत एजेंसी है। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के कुल एक सौ सतासी सदस्य हैं। यह संगठन अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानक सुनिश्चित करता है तथा कर्मचारियों की सामाजिक सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कार्य करता है। तो आज के लिए इतने ही महत्वपूर्ण बिंदु थे। आशा है आपको ये पसंद आएँगे और आपकी पढ़ाई में लाभकारी होंगे। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।